चार वायर का वॉश टाइमर है, इसका कनेक्शन किस तरह से हम लोग करेंगे प्रॉपरली। देखिए मीटर में अभी देखिए अभी सप्लाई है इस वायर में। हेलो दोस्तों, एजेट ELECTRICALWORKS यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों यहाँ से तीन चार महीने पहले हम एक washingmachine में टाइमर का कनेक्शन करके दिखाया था और वीडियो भी बनाया था और वो भी अपलोड किया था। और अपलोड करने के बाद तब से लेकर के आज तक दोस्तों मेरे को एक ही कमेंट बार बार देखने को मिला है कि भाई हम लोगों का जो washingmachine का जो चार वायर का वॉश टाइमर है इसका कनेक्शन किस तरह से हम लोग करेंगे प्रॉपरली एक वीडियो अपलोड कीजिए। तो दोस्तों चलिए आज इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। दोस्तों सब लोग वीडियो के लिए लाइक जरूर कर देना, चैनल में तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले ये चार वायर का टाइमर आप देखेंगे तो इसमें से देखिए एक साइड से इस तरह से दो वायर बाहर निकल के आएगा और एक साइड से इस तरह से दो वायर बाहर निकल के आएगा, आपको देखने को मिलेगा। टोटल कितना, टोटल इस त-, इस साइड दो, इस साइड दो, टोटल चार वायर, ठीक है। और टाइमर को थोड़ा सा आप उल्टा करेंगे तो आप यहाँ में एक चीज़ देखेंगे कि एक वायर देखिए यहाँ से आ रहा है, एक वायर लूप वायर, देखिए ये जो है लूपिंग वायर, तो ये लूपिंग वायर एक वायर इस तरह से आ रहा है और इसी का साथ दोस्तों ये लूपिंग वायर का साथ एक वायर बाहर आ रहा है। देख सकते हैं कि, अ, सारा जो, अ, टाइमर है दोस्तों, टाइमर एलजी का हो सकता है, सैमसंग हो सकता है, गोदरेज, कोई भी अलग-अलग कंपनी का चार वायर का टाइमर हो सकता है, लेकिन दोस्तों इसमें ये लूपिंग वायर आपको देखने को मिलेगा, जरूर मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो वायर है ये वायर यहाँ से लूपिंग करके यहाँ आ रहा है और यहाँ से देख सकते हैं कि एक वायर ये बाहर आ रहा है और इस जो वायर है, ये जो लूपिंग वायर बाहर आ रहा है, इसमें एक पिन, एक थिम्बल आपको लगा हुआ देखने को मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये वायर कहाँ जाएगा दोस्तों, देखिए ये जो वायर है ये वायर बाजार में लगेगा। बाजार क्या है दोस्तों, देखिए हम लोग जो washingmachine का जो टाइमर है, ये टाइमर को घुमा के जब 10 मिनट, 15 मिनट या 30 मिनट के लिए वॉश में सिलेक्ट करके रखते हैं तो ये 30 मिनट हो जाने के बाद जो washingmachine है उसका अंदर से एक साउंड आता है और वो जो साउंड आता है वो साउंड बजर से आता है, ठीक है। तो ये जो वायर है देखिए ये जो लूपिंग वायर का साथ बाहर जो वायर निकल के आएगा और इसमें एक पिन भी लगा हुआ आएगा, ये जो वायर है ये बजर का वायर है, ठीक है। ये वायर जो है बजर में लगेगा, ठीक है। तो ये एक वायर हो गया। अभी बचा है कितना वायर, अभी बचा है तीन वायर दोस्तों, देखिए तीन वायर बचा है। तो इसमें से एक होगा कॉमन वायर। कॉमन वायर मतलब क्या है, कॉमन वायर मतलब जिस वायर में मेन सप्लाई का फेस टाइमर में इनपुट होएगा। दोस्तों हम लोग सब लोग जानते हैं कि ये जो टाइमर है, कोई भी टाइमर हो, चाहे वो स्पिन टाइमर हो चाहे वो वॉश टाइमर हो, टाइमर में सिर्फ फेस सप्लाई दिया हुआ जाता है, ठीक है। सिर्फ टाइमर में फेस सप्लाई दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो कॉमन वायर है, कॉमन वायर में फेस सप्लाई जाएगा, ठीक है। तो इसमें से एक होगा कॉमन, दो और जो दो वायर बचेगा वो दो वायर होगा running starting wire. Running starting wire कहाँ लगता है, कैपेसिटर में लगता है, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये बाजार का वायर का बाद जो वायर एक सिंगल वायर बचेगा, ये वायर होएगा इसका कॉमन वायर। ये कॉमन वायर कहाँ लगेगा, ये कॉमन वायर में हम लोग मेन सप्लाई का फेस इनपुट करेंगे टाइमर में, ठीक है। ये मेन सप्लाई का फेस में लगेगा।
और इस साइड में देख सकते हैं कि ये दो वायर बचा है, ये दो वायर इसका रनिंग स्टार्टिंग का वायर है, ये दो वायर कैपेसिटर में लगेगा, ठीक है। तो इसको बेहतर तरीके से बताते हैं। तो दोस्तों बेहतर तरीके से समझने के लिए आपके पास कोई भी मीटर हो, चाहे वो क्लैम्प मीटर चाहे मल्टीमीटर, कोई भी मीटर हो, आपको ले लेना है। तो चलिए एक मीटर ले लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं कि मीटर ले लिया है और मीटर को कहाँ में सेट करना है। देखिए मीटर को जो है इस तरह ये जो कंटिन्यूटी साइन है, देखिए ये जो आपका फ़ोन में जो वाईफाई का जो सिंबल होता है ना, ये इसका नाम है कंटिन्यूटी साइन, ठीक है। तो एक कंटिन्यूटी में आपको मीटर का नॉब को घुमा के इस तरह से सेट कर देना है। देख सकते हैं कि ये कंटिन्यूटी में सेट हो चुका है। और सबसे पहले आपका काम हुआ कि मीटर को चेक करना है कि मीटर सही है या ख़राब है, ठीक है। तो मीटर को चेक करने के लिए अभी क्या करना है, मीटर को चेक करने के लिए मीटर को जो दो लीड है, दो लीड आपस में टच करेंगे तो इसमें रीडिंग शो होना चाहिए। देख देखिए, ये देखिए आपस में टच किया, आपस में दो वायर को टच किया तो ये देखिए मीटर में रीडिंग शो हुआ, यानी कि मीटर सही है, ठीक है। तो यह अभी क्या करना है, आपका जो देखिए ये बाजार का वायर है और ये मेन सप्लाई का फेस का वायर है। तो बाजार का वायर का बाद जो वायर होएगा ये इसमें मेन सप्लाई का फेस दिया हुआ जाएगा, यानी कि ये कॉमन वायर है, ठीक है। तो इसमें एक वायर, इसमें मीटर का जो दो लीड है, ये दो लीड का एक लीड इसमें परमानेंटली लगा के रखना है, ठीक है। तो इसमें एक वायर परमानेंटली जोड़ देते हैं इसमें, देखिए इसमें एक वायर इस तरह से परमानेंटली जोड़ देना है। और जोड़ने के बाद आपको क्या करना है, अभी जो है आपको जो ये टाइमर है, टाइमर को ऑन करना है। टाइमर को इस तरह से घुमा के देखिए, इस तरह से घुमा के टाइमर को ऑन कर देना है, ठीक है। टाइमर को ऑन करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए यह मैं एक बात बताना चाहूँगा। हम लोगों का जो वॉश मोटर है एक बार क्लॉकवाइज घूमता है, फिर जाके रुकता है, फिर एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। तो ये मोटर को जो क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज घुमाने का काम करता है, ये करता है टाइमर। ये टाइमर किसका थ्रू करता है, ये जो रनिंग स्टार्टिंग वायर है, ये जो रनिंग स्टार्टिंग वायर कैपेसिटर में लगता है, तो ये कैपेसिटर का ये जो रनिंग में एक बार सप्लाई किया तो मान लो क्लॉकवाइज घुमा है, तो ये रनिंग से सप्लाई कट करके फिर जो स्टार्टिंग में देगा तो पहले क्लॉकवाइज घुमा है, तो अभी जो है स्टार्टिंग में देगा तो एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, यानी कि एक बार क्लॉकवाइज एक बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाने का जो काम करता है जो है वो टाइमर करता है, ठीक है। तो अभी क्या क्या होएगा, कोई भी एक वायर इसमें से कोई भी एक वायर में अभी सप्लाई आना चाहिए। टाइमर ऑन है, ठीक है। तो ये कोई भी एक वायर में पहले टच करके देखते हैं, तो इस वायर में टच किया, अभी भी सप्लाई नहीं है, अभी आएगा। देखिए मीटर में आप फॉलो रखिए, मीटर में रीडिंग शो होएगा। अभी देखिए थोड़ा वेट करना है यहाँ में आपको, देखिए थोड़ा सा वेट करना है, अभी आएगा सप्लाई। देखिए मीटर में अभी देखिए अभी सप्लाई है, इस वायर में येलो वायर में अभी सप्लाई है, देख सकते हैं मीटर में। देखिए मीटर में सप्लाई, कुछ देर बाद ये सप्लाई काट हो जाएगा और ये रेड वायर में देखिए काट हो चुका है। अभी रेड वायर में टच करेंगे तो इसमें सप्लाई दिखाएगा। देखिए अभी रेड वायर में टच किया तो देखिए इसमें सप्लाई है और कुछ देर बाद यहाँ से भी सप्लाई काट हो जाएगा और इस सप्लाई काट होने के बाद इस ये जो है येलो वायर है, येलो वायर में चले जाएगा। ये देखिए रेड वायर से सप्लाई काट हो चुका है, अभी जो है येलो वायर में इस तरह से टच करेंगे तो यह में सप्लाई आएगा। देखिए यानी कि ये एक बार क्लॉकवाइज एक बार एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है सप्लाई, ठीक है। तो इस तरह से प्रॉपरली इसको चेक करके आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसका कनेक्शन होएगा दोस्तों। ये जो चार वायर है चार वायर फिर और एक बार बता देते हैं दोस्तों, ये जो लूपिंग वायर है देखिए, ये जो लूपिंग वायर है, ये लूपिंग वायर यहाँ इधर आएगा और ये लूपिंग वायर का साथ एक वायर बाहर आएगा और इसमें एक पिन लगा हुआ रहेगा, ये बजर का वायर हो चुका है, ठीक है। और बजर का वायर का बाद जिस वायर ये सिंगल बचेगा, ये वायर इसका कॉमन वायर होएगा और कॉमन वायर मतलब इसमें हम लोग मेन सप्लाई का फेस इनपुट करेंगे, ठीक है। और जो दो वायर बचेगा ये रनिंग स्टार्टिंग का वायर है, ये वायर कैपेसिटर में लगेगा, ठीक है। रनिंग स्टार्टिंग का वायर कैपेसिटर में लगता है, तो रनिंग स्टार्टिंग का वायर, ये जो दो वायर है रनिंग स्टार्टिंग का वायर है तो एक कैपेसिटर में लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों हम आशा करते हैं ये पूरा क्लियर हो चुका है, ये चार वायर का टाइमर किस तरह से कनेक्शन करना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।